आप अच्छा लगबग 200 किलोमेटर ज्यादा अभी यहां से फिर वैशनदेवी पहुंचेंगे आप यहां से तो बहुत समय लएगा आपको वैशनदेवी जाने में हैं तो तीन दिन और तीन महीने ओहो तीन महीने और अभी आपको लएगा तो सुबा दस से और रात के आड़ बेज तक बिल्कुल मौनमरत रखते आप तो आपको चले गए कितने टाइम हो गया घर से निकले हुए लगबग तो यह धरमवीर जी है धरमवीर सिंग जी यह नौ साथ तोजर तेईस को एटा अवंति वाई नगर एटा से चले हैं यह और लगबग अभी इनको तीन महीने बता रहे हैं तीन महीने इनको और लगेंगे वैशनदेवी पहुचने में इतने हैं अभी इन्होंने सुबा दस से लेकर रात के आट बज़ तक मौन वरत रखावा है बिल्कुल बिल्कुल मौन वरत में है यह तो इश्वर से हमारी प्रात्रा है मातारानी इनकी यातरा हो सब्ल करे और इनको इतनी शक्ति दे कि इस पैदल यात्रा में बहुत ही मेहनत का काम है ये बहुत बिल्कुल भी आसान नहीं है कि चार महीने तक लगातार पैदल चलना पैदल सारे शहरों में जाना और पहुंचना वहापर माता वैशनों ये श्रद्दा है इनकी कुछ बोला होता है ये लोग आपने कुछ बोला था ये नहीं नहीं इनकी श्रद्दा है ये कि माता वैशनों देवी की आतरा एटा से बिल्कुल पैदल करेंगे ये और मौन वरत रखेंगे धरमवीर सिंग जी आपकी आतरा शुब हो हमारी ही शुब कामने आपके साथ